यूपी के बिजनोर में पडोस के ही एक वहशी दरिंदे ने आठ साल की मासूम बच्ची को अपनी हवस का शिकार बना डाला वहशी दरिंदे की करतूच सड़क किनारे लगे सीजी टीवी कैमरे में कैद हो गए पुलिस ने आरोपी यूवक को गिरफतार कर दुशकर्म का मामला तरज कर लिया है पुलिस के हत्ते चड़ा ये है महमूद जो नजीबा बाद के जलाला बाद का रहने वाला है आट वर्षे मासूम को चीज दिलाने के बहाने सुनसान इलाके में लगया और वहाँ पर उसके साथ रेप जैसी गिनोनी वारदात को अंजाम दिया गनीमत ये रही कि जिस रगा से आरोपी ने इसे परचून की दुकान से खाने की चीज दिलवाई वहाँ सड़त किनारे कैमरा लगा हुआ था जब कैमरा खंगाला गया तो आरोपी उससे अपने साथ ले जाता दिखा कैमरे की निशान देही पर पुलिस ने आरोपी युवक को गिरफतार कर लिया है साथ ही अपना गुनहा भी कबूल कर लिया है फिलाल पिडित मासूम की हालत नाजुक पनी हुई है जिसका इलाज सी एससी में चल रहा है यह 25 तारीक की रात लगवा आठ से नौजे की बीच में एक आठ नौ सार की बच्चे के साथ मेहमूत नाम की बच्ची ने इसके साथ मराद कार किया है इसमें अर्योग बच्ची करने अगया है अब फिलीफी के अफ्तारी हो गई है इसमें वैदानी कार्वी की जानी है